नमस्कार दोस्तों सबसे पहले आपको नवर्स की हार्दिक सूप कामना है दोस्तों इस वीडियो में हम उन इशु को डिसकस करने का प्रयास करेंगे जो हाल ही में चर्चा में बने हुए हैं दोस्तों यह वीडियो सिरीज आपको आने वाले UPSC प्रिलिम्स एक्जाम और अन् की जोड़ा बनाता है और एक इस्तान पर रहता है अर्थात यह माइग्रेशन नहीं करता है इसमें नर और मादा का रूप रंग अलग-अलग होता है यह अंडमा निकुबार में स्थित नार कॉंडम नामक शुसुत ज्वाला मुख्य दीप में भहुतायत से पाया जाता है दोस्तो पक्षी की इस परजाती को IUCN Red List और Sights Appendix 2 ने लुप्थ होती हुई परजाती बताया है यानि इसे Endangered Species बताया गया है दोस्तो भारत में Wildlife Protection Act के द्वारा इस पक्षी को सुरक्षया परदान की गई है दोस्तो अब हम यहाँ थोड़ा देख लेते हैं अंडमा नि द्वीप समु बंगाल की खाड़ी में स्थित है जो छेतर फल की दस्टी में सबसे बड़ा केंदर साशेत परदेश है इसमें करीब 247 चोटे चोटे द्वीप है निकोबार में 19 द्वीप है दोस्तो यह द्वीप वास्त में समुदर में डूबे हुए परवत के सिखर है औ दोस्तो इधर देख लेजिए डंकन पैसेज है डंकन पैसेज किस-किस के भीच दक्षणी अंदमान व ह目前 अंडमान के मद्ध्य है डंकन पैसेच और यह है बीच में देख सकते हैं आप 10 डिग्री चैनल दोस्तों 10 डिग्री चैनल लिटिल अंडमान और कार निकोबार आइलेंड को अलग करता है सबसे नीचे है इंद्रा पॉइंट यह भारत का दक्षिनतम बिंदू है दोस्तों देख सकते हैं बेरन आइलेंड दोस्तों बेरन द्वी एक सक्रिय जो अलम की है दोस्तों इधर आप सैडल पीक दे सकते हैं राइट वाली स्लाइड में दोस्तों अंडमान निकोबार द्वी समू की सबसे उंची परवचोटी सैडल पीक है जो 730 मिटर की है तो दोस्तों य देखिए वो question 10 degree से संबनती जो UPSC प्रिलिम 2014 में पूछा गया था कि 10 degree चैनल किस किस को अलग करता है तो answer था A and Man and Nicobar तो दोस्तो अब आगे चलते हैं दोस्तो यह आता है mission 7 summit क्या है mission 7 summit दोस्तो यह भारतिय वायू सेना द्वारा सुरू की गई परवता रोहन अभियान की एक अनूठी स्रंकला है इस mission का उदेश से हर महादीप की उचतम चोटी पर तिरंगा और भारतिय वायू सेना का जंडा फैराना है तो दोस्तो mission 7 summit क्या है दोस्तो यह एक परवता रोहन अभियान की स्रंकला है ठीक है इस mission के अंदरगत हाल ही में परवता रोहन के एक दलने अन्टार्टिका महादेश के विंसन नामक परवत पर जंडे फराय है तो याद रखना दोस्तों Mission 7 Summit ये आगे आता है विश्व का सबसे पहला सोरय उर्जा युक्त राजमार्ग दोस्तों चीन के सेंडोंग प्रांत के जिनान सहर में विश्व का पहला सोर उर्जा युक्त राजमार्ग का प्रिक्षन हैतु उद्गाटन हुआ है इस मार्ग में तीन परते होंगी सबसे निचली परत ताप रोधी कुछालक परत होगी जो बीच वाली परत को मुष्चर से बचाएगी बीच में होगी सोर्य तापिय परत ठीक है और सबसे उपर होगी पारदसी कॉंक्रीट की लेयर जो बीच वाली परत यानि सोर्य तापिय परत को शती से बचाएगी दोस्तों यह राजमार्क वर्ष भर में 10 लाग घंटे चलने वाली बिजली उत्पन कर सकता है दोस्तों अब आगे चलते हैं दोस्तों यह आता है उमानन्दा दूइप जो आप देश सकते हैं जो पिकोक आइलेंड दिखाया गया है वही है उमानन्दा क्योंकि यह किसी मयूर के पंक की तरह दिखता है दोस्तों यह दुनिया में सबसे छोटा बसा हुआ नदी दूइप है दोस्तों यह बात इंपोर्टेंट है याद रखना कि यह दुनिया में सबसे छोटा बसा हुआ नदी दूइप है और यह असम में बर्मपुत्तर नदी भी पाया जाता है और उमनन्दा दूप है कहां असम में बर्मा पुत्तर नदी पर दोस्तो ये याद रखना दोस्तो अब आते हैं अगली न्यूस पर दोस्तो ये न्यूस है आगरिया से समधित क्या है आगरिया दोस्तो आगरिया एक घुमन्तु जन जाती है जो कच के रन मे दोस्तो बर्सात में कचका रन समुदर के जल से भर जाता है और अक्तूबर के महीने में समुदर का जल वापस लोटने लगता है तब आगरिया आकर नमक बनाने की जटिल परक्रिया शुरू कर देते है तो दोस्तो याद रखना आगरिया नमक बनाने से समंधित है और कचके रण से समन्दित है और यह एक गुमनतू जन जाती है दोस्तो इनका बनाया नमक समुदरी नमक से थोड़ा भिन होता है इसलिए इसे बढगर कहा जाता है दोस्तो ये भी याद रखना कि बढगर किसे कहते हैं दोस्तो जो आगरिया लोग नमक बनाते हैं उसे बढ़ागर कहते हैं दोस्तो आगरिया जनजाती के लोग कई रोगों से गरस्त होते हैं जैसे फटी हुई चमडी, गंबीर नेतरोग, टीबी, एसमान ये रूप से पतली टांगे जो उमर के साथ नमक के संपर्क से कठोर होती चली जाती है दोस्तो इस परकार हम देखते हैं कि ये आगरिये लोग काफी प्रोब्लम फेस कर रहे हैं नमक की खेती का काम पूरा हो जाने पर ये लोग पास के गाउं में रहने चले जाते हैं तो दोस्तो आज के लिए इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद और हाँ आपको एक बार फिर से नए साल की हार्दिक सुब काम नाएं